प्याज की कीमतें अक्सर आम आदमी को रुलाती हैं। ये सरकार के लिए बड़ा सरदर्द भी बन जाती हैं। ये प्याज की कीमतें हैं जो किसी भी सरकार को हिलाने का दम रखती हैं। ऐसे में केंद्र सरकार ने जब आम आदमी को थोड़ी राहत देने का फैसला किया है और इसलिए एक बड़ा कदम उठाने जा रही है। मोदी सरकार अपने बफर स्टॉक से करीब पचास हजार टन प्याज दिल्ली और गुवाहाटी जैसे कई शहरों में उतारेगी, जहां प्याज की कीमतें अखिल भारतीय औसत दरों से थोड़ी अधिक है। प्याज की कीमतों को स्थिर करने के लिए केंद्र के पास ढाई लाख टन प्याज का बफर स्टॉक है। सरकार के इस कदम से इन शहरों में प्याज के दामों में गिरावट की उम्मीद है। मिली जानकारी के मुताबिक उपभोक्ता मामलों का विभाग अपने बफर स्टॉक से पचास हजार टन प्याज दिल्ली और गुवाहाटी जैसे शहरों को बेचेगा। उनका कहना है कि ऐसे कई शहर हैं जहां कीमतें अखिल भारतीय औसत दरों से अधिक हैं। प्याज की अखिल भारतीय औसत कीमत मंगलवार को छब्बीस रुपये प्रति किलो दर्ज की गई थी। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक विभाग ने सभी राज्यों को प्याज की जरूरत होने पर ही ऑर्डर देने के लिए लिखा है। केंद्र प्याज अठारह रुपए किलो के आसपास दे रहा है। वर्ष 2020-21 में प्याज का उत्पादन दो सौ छियासठ लाख इकतालीस हजार टन और खपत एक सौ साठ लाख पचास हजार टन रही थी। इसकी खराब होने वाली प्रकृति और रबी और खरीफ फसलों के बीच अंतर के कारण प्याज की कीमतें सितंबर से दिसंबर की कमी के महीनों के दौरान बढ़ जाती हैं। प्याज की फसल की कटाई के बाद के नुकसान की समस्या को दूर करने के लिए विभाग ने वैज्ञानिक समुदाय, शोधकर्ताओं और स्टार्टअप के लिए एक ग्रैंड चैलेंज शुरू किया है ताकि प्याज की कटाई के बाद भंडारण के लिए एक प्रोटोटाइप के विचार और विकास की तलाश की जा सके। बहरहाल सरकार के इस फैसले का असर इन शहरों में प्याज की कीमतों को गिरा सकता है। Bureau report, market times TV. तिलहन के मोर्चे।